jay bhim, मैं उमेश करुणा और आप देख रहे हैं bahujan halchal. उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले से जातिवाद से जुड़ी एक खबर बहुत तेजी से वायरल हो रही है, जिस पर भारत थू थू कर रहा है। और खबर क्या है कि एक प्रेमी जोड़ा जो कि उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के एक गांव में पंचायत ने तालिबानी सजा सुना दी उसको, उसके मुंह पर कालिख पोत दी। इसके साथ ही प्रेमी जोड़े को प्यार की सजा देते हुए उन्हें जूते चप्पलों की माला पहनाकर गांव में घुमाया गया। और दोनों प्रेमी जोड़ा एक ही जाति से थे, जो दलित समाज से थे। भरी पंचायत में तालिबानी फरमान सुनाकर प्रेमी जोड़े के मुंह पर कालिख पोतते हुए जूते चप्पलों की माला पहनाकर गांव में घुमाया गया। ये इतनी शर्मनाक घटना हुई और इस पर योगी सरकार, बीजेपी के जितने भी विधायक, एमपी, एमएलए, महिला या पुरुष, सब खामोश है। इस घटना ने मानवता को शर्मसार कर दिया। यह घटना बस्ती जिले के गौर थाना क्षेत्र के सिंघाई गांव की है। यहां पर दलित प्रेमी जोड़े को गांव की पंचायत ने तुगलकी फरमान सुनाया। इसके बाद इन दोनों प्रेम के करने वालों को प्यार की सजा ऐसी मिली कि इन्हें जूते व चप्पलों की माला पहनाकर गांव का चक्कर लगवाकर पूरे समाज में अपमानित किया गया। इसके साथ ही इस घटना के फोटो व वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिए। तो उसके बाद पुलिस थोड़ी हरकत में आई। गांव में पुलिस बल भी तैनात कर दिया गया है। इसके अलावा पीड़ित युवक और युवती के परिवारजनों से बात कर उन्हें भी सुरक्षा प्रदान की गई है, क्योंकि पुलिस भी इस समय सोई हुई थी। और जब यह मामला सोशल मीडिया पर गरमाने लगा तो पुलिस में भी करंट आया। बता दें कि गौर थाना क्षेत्र के सिंघाई गांव में दो दलित किशोर व किशोरी के बीच प्रेम संबंध हो गया था। गांव वालों ने इन युवक व युवतियों को आपत्तिजनक स्थिति में देखा तो काफी हंगामा हुआ और फिर परिवार के लोगों ने इन दोनों की शादी के लिए तैयार हो गई, रजामंदी हो गई। इसके बाद यह मामला गांव की बिरादरी के दबंगों तक पहुंचा, जो सवर्ण है, जो एक आतंक फैलाने वाली जातियां हैं। उन्होंने पंचायत में एक तुगलकी फरमान सुनाया। मान सम्मान की भी कोई परवाह नहीं की, इज्जत की कोई परवाह नहीं की। इस घटना ने मानवता को शर्मसार कर दिया है और सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर यह खबर बहुत तेजी से वायरल हो रही है। यह घटना बस्ती जिले के गौर थाना क्षेत्र के सिंघाई गांव की है। यहां पर दलित प्रेमी जोड़े को गांव की पंचायत ने तुगलकी फरमान सुनाकर वह कर दिखाया कि शायद उनके बच्चे नहीं हैं, शायद उन्होंने ऐसा काम कभी ना किया हो जीवन में। इसके बाद ही इन दोनों प्रेम करने वालों को प्यार की ऐसी सजा मिली, जूते चप्पलों की माला पहनाकर गांव का चक्कर लगवाकर पूरे समाज में अपमानित किया गया। इसके साथ ही इस घटना के फोटो व वीडियो सोशल मीडिया पर ऐसे वायरल किए कि जैसे कोई बहुत अच्छा काम किया हो उन गांव वालों ने, उन दबंगों ने।
और हम आपको बता दें कि साथ ही लड़के की मां ने इस घटना के बारे में पुलिस को तहरीर दी, तो इस तहरीर के आधार पर पुलिस में भी जोश आया, पुलिस भी काफी गरमाई। 13 नामजद और अज्ञात के खिलाफ वंचित धाराओं में मुकदमा दर्ज किया पुलिस ने। इस मामले में 13 आरोपियों के खिलाफ दलित उत्पीड़न एक्ट की धारा भी लगाई गई। इसी से आप अनुमान लगा सकते हैं कि दो प्रेम करने वालों को, एक गाना बना था सड़क फिल्म का कि दो प्रेम करने वालों को जब जब दुनिया तड़पाएगी मोहब्बत लिखी जाएगी। बहुत फिल्में बनी, बहुत गाने बने, लेकिन फिर भी आज भी ऐसी सजा सुनाकर यह दिखा दिया कि प्रेम करने वालों से आज भी लोग जलते हैं, दुश्मन होते हैं। शर्म आ जानी चाहिए उन लोगों को जो प्रेम करने वालों के बीच में रोड़ा उत्पन्न करते हैं, दरार पैदा करते हैं। वह यह भूल जाते हैं कि प्रेम एक सत्य है, प्रेम एक भगवान का वह रूप है जिसको मंदिरों में, मस्जिदों में जाकर लोग पूजते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ उन नाबालिगों को इस तरह की सजा देकर दिखा दिया कि आप इंसान बनने लायक नहीं हो। यदि हम बात करें दलित समाज की, यदि दलित समाज चाहता तो उनकी रजामंदी हो गई थी, दोनों की शादी करा सकते थे और अपने अनुसार यदि उनको कोई सजा देनी थी तो कोई छोटी मोटी सजा दे सकते थे, लेकिन दिखाना है उनको। यदि दलित समाज चाहते, दोनों एक ही बिरादरी का मामला था, लड़की व लड़के को अपने अनुसार कोई छोटी मोटी सजा दे सकते थे, लेकिन अपनी बेइज्जती करानी थी। उन दबंगों के चक्कर में आकर ऐसे फरमान पर राजी हो गए और अपनी थू थू कराने लगे। इस प्रकार के जो मामले होते हैं इनके दोषी खुद अपने समाज के लोग भी होते हैं, जो अपने दिमाग से काम नहीं करते। यदि वह चाहते तो अपने दिमाग अनुसार अपनी बुद्धि का उपयोग करके भी उन दोनों की रजामंदी पर मोहर लगा सकते थे, उनको एक कर सकते थे, मिला सकते थे। मिलेंगे तो वह अब भी, क्योंकि पुलिस बीच में आ गई, कुछ नहीं बिगड़ेगा उनका। लेकिन जो बेइज्जती कराई समाज ने, दलित समाज ने खास तौर पर, उसका खुमियादा पूरा समाज भुगतता है। चारों तरफ थू थू होती है और उन दबंगों के, उन जातिवादी लोगों के चक्कर में आकर अपने ही बच्चों को ऐसी सजा दिला देते हैं। और हम तो ये चाहते हैं कि दलित समाज के भी यदि कोई लोग इसमें इन्वॉल्व है उन पर भी कार्रवाई हो, जिससे वह आगे ऐसी घटना को सोच समझ कर कर सके, बच्चों को इस प्रकार की सजा देने से पहले 10 बार सोच सके। तो आप देख रहे थे bahujan halchal, हमने आपको यह खबर दिखाई है। इस खबर पर यदि आपकी कोई प्रतिक्रिया है तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए। और दो प्यार करने वालों के बारे में जो फिल्में बनी, गाने बने और आपके बीच भी ऐसा शायद हुआ हो तो उस पर भी अपनी राय जरूर दें।
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal न्यूज।